मैं आपको परमात्मा के बारे में एक कथा सुनाना चाहता हूँ जो पुरे संसार की लोगों की जीवन को बदल रही है यह कोई ऐसी कथा नहीं जिसे किसी ने बनाया है यह इस शुग्रन से है जो परमात्मा की वानी है इसलिए यह सत्य और विश्वास योग्य है एक ही इश्वर है और वह परमप्रधान परमात्मा है परमात्मा किसी भी व्यक्ति, आत्मा, धार्मिक गुरू, सरकार या देवता से शक्तिशाली है जिसकी लोग पूजा करते हैं शुर्वात में उसी का अस्तित्व था कुछ भी होने से पहले जब परमात्मा चीजों को रचने लगे वे सिर्फ बोलते थे और सब कुछ अस्तित्व में आया परमात्मा ने परत्वी पर और स्वर्ग में सब कुछ बनाया स्वर्ग में उनकी आराधना और सेवा करने के लिए उन्होंने स्वर्ग दूतों को बनाया और उन्होंने सब कुछ बनाया जिसे हम देखते हैं सूरज, चांद तारी, परत्वी, सारे पीड पोधि और जानवर और आखिरकार उन्होंने आदमी और और औरत को अपने ही स्वरुग में बनाया जब परमात्मा ने सब कुछ बनाया था, उन्होंने कहा यह सच में बहुत अच्छा है परमात्मा ने आदमी और और औरत को रहने के लिए एक सुन्दर बगीचा दिया हर दिन वे साथ साच चलते थे और उनका रिष्टा उसके साथ और एक दूसरे के साथ अदबुत था परमात्मा ने उन्हें बनाया कि वे बगीचे की देख भाल करें और हर चीश का आनन्द उठाएं उन्होंने उनको एक खास अग्या दी उन्होंने कहा आप बगीचे की किसी भी पेड़ के फल को खा सकते हैं सिर्फ एक पेड़ को जो बगीचे के बीच में है जिसे आप नहीं खा सकते अगर आप उसके फल को खाते हैं तो आप मर जाएंगे आदमी और औरत करिष्टा परमात्मा और एक दूसरे के साथ बिलकुल सही था परमात्मा ने हमें इसलिए बनाया कि हम इस प्रकार करिष्टा उनके साथ रखें और एक दूसरे के साथ रख सकें आदमी और औरत का रिष्टा परमात्मा और एक दूसरे के साथ अद्बुत है लेकिन क्या आपको याद हैं? वह स्वर्गदूत जिसे परमात्मा ने बनाया था, उन्में से एक स्वर्गदूत बहुत घमंडी हो गया वो परमात्मा की तरह होना चाहता था और दूसरे स्वर्गदूतों से परमात्मा की जगा अपनी आराधना कराना चाहता था लेकिन एक ही परमात्मा है जिसके आराधना करनी चाहिए इसलिए परमात्मा ने उस अवग्या क्यारी स्वर्गदूत को स्वर्ग से निकाल दिया और हम उस स्वर्गदूत को शेतान केते हैं परमात्मा ने उन सबी स्वर्ग दूतों को भी स्वर्ग से निकाल दिया जो उनके पीछे चलते थे, वे बुरी और दुष्ट आत्माई थे एक दिन शेतान ने औरत को उस पेड़ के फल खाने को भरमाया जो मना किया गया था उन्होंने उसे पूछा क्या परमात्मा ने सच में कहा कि आप बगीचे के किसी भी पेड़ से नहीं खा सकते औरत ने कहा, नहीं, हम किसी भी पेड से खा सकते हैं, सिर्फ उसको छोड़कर जो बगीचे के बीच में है, अगर हम उसे खाएं या उसे चुएं तो हम मर जाएंगे लेकिन शेतान ने उसे बताया, आप नहीं मरेंगे, बलकि आप परमात्मा की तरव बनेंगे औरत ने शेतान की बात सुनी और फल को खा लिया, और उसने पती को भी दिया, उसने भी खाया उस दिन उन दोनों ने पाप किया, पाप वही है जब भी हम परमात्मा के आग्याओं का उलंगन करते हैं परमात्मा धार्मिक और पवित्र है, उनको हमें दंड देना होता है जब हम उनके आग्याओं का उलंगन करते हैं परमात्मा ने आदमी और आउरत को बगीचे से निकाल दिया और उनका परमात्मा के साथ रिष्टा हमेशा के लिए टूट चुका था उस आदमी और आउरत की तरह हम सब ने पाप किया, हमारा परमात्मा के साथ रिष्टा तूटा हुआ है और पाप का परिणाम नरक में अनन्त दंड है हम हमेशा के लिए परमात्मा के साथ नहीं जी सकते, जैसे हम बनाए गए थे, क्या किया जा सकता है समय बीटते बीटते, प्रत्वी पर लोगों की संख्या बढ़ गए हाला कि उन सबी ने पाप किया, परमात्मा तभी उनसे बेहत प्रेम करता था और उनके साथ रिष्टा बनाना चाहता था परमात्मा ने अपने एक सेवक के द्वारा लोगों को दस आग्याएं दी और पावित्र है, तो हमें भी सिद्ध और पावित्र बनना है उनके साथ रहने के लिए दस आग्याएं ने लोगों को सिखाया कि वे परमात्मा और एक दूसरे के साथ सही तरीके से कैसे रहें उनमें से कुछ आग्याएं थी, अन्य देवताओं की पूजा ना करे, ना मूर्तियों को बनाए, अपनी माता-पिता का आदर करना, जूट ना बोले, चोरी ना करे, हत्या ना करे, दूसरों के चीजों का लालच ना रखे, वेविचार ना करे, लेकिन कोई भी इन सारे आग्याओं का पालन नहीं कर पाया, हर बार जब वे पाप करते थे, परमात्मा ने उनको अपने पापों को स्विकार करने दिया, और एक बलीदान चड़ाने दिया, जो उनकी दंड की जगा को ले लिया, यह बलीदान एक सिद्ध जानवर के खून भैने से ही पूरा होता था, जब वे इस बलीदान को चड़ाते थे, परमात्मा से विंति करते थे, कि उन्हें शमा करे और वह जानवर उनकी जगा मर जाने दे, सिर्फ खून के गिराने से किसी व्यक्ति का पाप शमा हो सकता है, लेकिन जैसे जैसे समय बीटा गया, वे खुरुदैस से अपने पापों के लिए दुखी नहीं थे, लेकिन उनके बलीदान खाली रिवाज हो गए, पर्मात्मा ने कहा, बस बहुत खाली बलीदान हो चुके, जानवरों को बलीदान करने के नियम से लोगों को ऐसास हुआ, कि वे अपने आप से पर्मात्मा के पास नहीं लोट सकते हैं, क्या किया जा सकता है? पर्मात्मा तब भी संसार के लोगों से बहुत प्रेम करता है, इसलिए एकदम सही समय में पर्मात्मा ने सद्गुरु इशु को भेजा, कि लोगों को दिखाए, कि वे उनके साथ अपना रिष्टा फिर से कैसे जोड सकते हैं, सद्गुरु इशु कौन है? सद्गुरु इशु पर्मात्मा का एकलोता पुत्र है, सद्गुरु इशु एक अद्बुत गुरु थे, लोगों को उन्हें सुनाने में बहुत अच्छा लगता था, क्योंकि उन्होंने उन्हें सिखाया, कि वे पर्मात्मा के पास कैसे गुरु इशु एक शक्तिचाली चमतकार करने वाली भी थे। एक दिन बहुत सारे लोग गुरु इशु की शिक्षा को पूरे दिन सुनने के लिए आये। क्योंकि लोग भूके थे, गुरु इशु ने पांच रूटी दो मचलियों को लिया, उन्होंने प्रात्ना की और उन लोगों को बाटने लगे। उस दिन पांच हजार से अधिक लोगों ने खाया और त्रप्त हुए। गुरु इशु की ताकत हमारी जरूरतों को पूरा कर सकती है। दूसरी बार गुरु इशु ने जील को पार किया, नाव पर उनके शिश्च भी थे। जब गुरु इशु सोये हुए थे, एक विशाल तूफान आया। गुरु इशु के शिश्यों ने उनको जगाया और कहा। गुरु जी, हम लोग मरने वाले हैं। गुरु इशु खड़े हुए और हवा और लहरों को बोला, चुप, शान्द हो जा। हवा और बारिश तुरंद रुप गए। गुरु इशु की ताकत प्राक्रितिक संसार से महान है। जब गुरु इशु जील के उस पार पहुँचे तो एक हिंसक आदमी से मिले, जो कबरों के बीच में रहता था। वह बहुत सारे दुष्ट आत्माओं से ग्रसित था और बहुत ही खतरनाक था। जब गुरु इशु ने उसे देखा, उन्होंने उसे भी प्रेम किया। उन्होंने दुष्ट आत्माओं को बोला और कहा, जाओ। उन दुस्ट आत्माओं ने उस व्यक्ति को तुरंट छोड़ दिया और उस आत्मी का दिमाग स्थिर हो गया गुरु इशु की ताकत दुस्ट आत्माओं से महान है किसी और दिन प्रभु इशु का एक करीबी दोस्त बिमार हुआ और मर गया कुछ दिन बाद गुरु इशु अपने दोस्त की कबर पर आये जब उनोंने देखा कि उनका दोस्त कहां दफनाया गया था गुरु इशु रोने लगे गुरु इशु कबर के सामने गये और कहा दोस्त बाहर आओ उनका दोस्त कबर में से जीवित निकलाया गुरु इशू की ताकत मृत्यू से भी महान है गुरु इशू ने इन सारी चीजों को किया क्योंकि वो हमसे प्यार करते हैं वो चाते हैं हम सब परमात्मा के पास वापस लोटाएं सद्गुरु इशू परमात्मा के पुत्र थे और एक अद्भुद गुरु और साथ ही साथ शक्तिशाली चमतकार करने वाई और जितने लोग इस प्रत्वी पर जिये उनमें से केवल सद्गुरु इशू ने कभी पाप नहीं किया केवल वही थे जिनने पाप के दंड के योग ये नहीं समझा गया बहुत सारे लोग इशू से प्यार करते थे लेकिन कुछ दर्मगुरु सद्गुरु इशू से नफरत रखते थे उन्होंने उसे गिरफतार किया, उन्हें अदालत मिले गए और उनको मरवाने का फैसला किया उन्होंने सद्गुरु इशू को एक विशाल क्रूस पर लटका दिया उन्होंने उसके हाथ और पेरों को क्रूस पर कीलो से ठोक दिया जैसे उन्हें क्रूस पर लटकाए गए उनकी कीमती खून जमीन पर गिरने लगी उन्होंने चिल्लाते हुए कहा समाप्थ हो गया सद्गुरु ईश्यू आकरी और सिद्ध बलिदान बने परमात्मा हमसे प्यार करते हैं और उन्होंने अनुमती दी कि सद्गुरु ईश्यू हमारी जगे मर जाए सद्गुरु ईश्यू ने हमारे पापों का दंड उठाया सिर्फ खून के गिरने से हमारे पाप शमा हो सकते हैं किसी को हमारे पापों का दाम चुकाना पड़ा सद्गुरु इशु के उस दिन मरने के बाद उनके दोस्तों ने उनकी लाश को उठा कर सुरक्षित कब्र में रख दिया लेकिन ये कहानी यहीं समाप्त नहीं होती इसके तीन दिन बाद सद्गुरु इशु मृत्यु में से जी उठे और बहुत सारे दिन तक लोगों को दिखाते रहे कि वो फिर से जीवित हो गए उन्होंने सिद्ध किया कि वो परमात्मा के पुत्र हैं और फिर अपने परमात्मा के पास स्वर्ग में लौट गए सिर्फ वही हमें परमात्मा के पास वापत जाने का मार्ग दिखा सकते हैं जब गुरु इशु प्रत्वी पर थे उन्होंने एक कहानी सुनाई एक जवान आत्मी ने अपने पिता से कहा कि संपती से मुझे मेरा हिस्सा दे दीजी वह जवान आत्मी दूर देश को चला गया और उसने अपने पैसों को गलत कामों में उड़ा दिया जब उसका सब कुछ खर्च हो गया तब उसने सब से नीच मजदूरी को चुना सुरों को चराना एक दिन वह होश में आया उसने सोचा कि मेरे पिता के कितने ही मजदूर है जिनके पास खाने के लिए भरपूरी है और मैं यहाँ भूका मर रहा हूँ मैं अपने पिता के पास वापर जाऊँगा और कहूंगा कि पिता जी मैंने स्वर्ग और आपकर विर्द पाप किया मैं अब आपका बेटा कहलाने योग्य नहीं हूँ क्रपया मुझे अपने एक मज़़ूर की तरह रख ले तो वे उठकर अपने पिता के पास गया लेकिन जब वो बहुत दूरी था उसके पिता ने उसे देखा और दया से भर गया वो अपने बेटे के पास दोड़ा और उसे गले लगा लिया और उसे चूमा बेटे ने पिता से कहा पिता जी मैंने स्वर्ग और आपके विरुद पाप किया मैं अब आपका बेटा कहलाने योग्य नहीं हूँ लेकिन पिता ने अपनी नोक्रों से कहा जल्दी से सबसे अच्छा कपड़ा लाओ और इससे पहना दो उसके उंगलियों में एक अंगुठी पहनाओ और उसके पेरों में चपपल डालो आओ हम दावत करें और खुशिया मनाए क्योंकि मेरा ये बेटा खोया हुआ था और अब ये मिल गया है हम सब इस जवान बेटे की तरह हैं हम सब ने पाप किया और हमारे पिता परमात्मा से दूर हो गए लेकिन इस बेटी की तरह हम परमात्मा के पास वापस आ सकते हैं हमें अपने पापों के लिए शमा मांगना चाहिए और परमात्मा के पास वापस आये उस जीवन को पाने के लिए जो वह चाहते हैं कि हमारे पास हो उसके बच्चे होने के नाते सद्गुरु ईशु ने कहा कि मार्ग, सत्थ और जीवन में ही हो मेरे बिना कोई पिता परमात्मा के पास नहीं आ सकता क्या आप चाहते हैं सद्गुरु ईशु आपको परमात्मा के पास वापस ले चले? सिर्फ सद्गुरु इश्यू हमें परमात्मा के पास वापस ला सकते हैं परमात्मा के पास वापस जाने के लिए आपको स्विकार करना होगा कि आपने उनके विरुद पाप किया है आपको विश्वास करना होगा कि प्रभू इश्यू आपके पापों के लिए मर गए, आपके दंड को अपने उपर ले लिया, और परमादमा से पूछें कि वह आपको शमा करें। आपको सद्गुरु इश्यू में ही विश्वास रखना होगा कि वह आपको वापस लाएंगे और परमात्मा पिता के बच्चे होने के नाते आपको अनंत जीवन दे। सद्गुरु इश्यू के पीछे चलना होगा आपके नए स्वामी और गुरु के रूप में। इश्यू ग्रंथ में लिखा है परमात्मा ने संसार के सब लोगों से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना अनोख़ा पुत्र दे दिया ताकि जो कोई उसके पुत्र पर संपूर्ण विश्वास करेगा उसका विनाश नहीं होगा परन्तु अम्रत जीवन पाएगा। आप परमात्मा के पास जा सकते हैं जेसे उस जवान आदमी ने किया वो अपने पिता के पास लोट आया कुछ ऐसे कहते हुए। गुरु इश्यू को अपना स्वामी मान के उनके आज्याओं का पालन करूँगा अब से हमेशा तक मेरे अम्रत और नए जीवन के लिए धन्यवाद आपके संतान के रूप में क्यों नहीं आप उसे अभी इसी वक्त पुकारें। अगर आपने सच में परमात्मा को पुकारा तो अब आप परमात्मा के बच्चे हैं हमेशा के लिए परमात्मा चाहता है कि आप दूसरों को भी ये बताएं कि आप उनके बच्चे हैं। परमात्मा की योजना सिर्व आपको उसके पास वापस लाने के लिए नहीं है लेकिन आपके परिवार और दोस्तों को भी आपके द्वारा लाना चाहते हैं ताकि उनका रिष्टा परमात्मा के साथ और एक दूसरे के साथ दुबारा स्थापित हो सके। आप किसी ऐसे को जानते हैं जिसको ये कहानी सुननी की जरूरत है।